आज मैं आप लोग के साथ matar ki kachori की recipe शेयर करूँगी। ये बहुत ज़्यादा खस्ता कचौड़ी बनेगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी कचौड़ी बनेगी ये। ये हलवाई से भी ज़्यादा टेस्टी कचौड़ी बनेगी। ये घर पे बनाएँगे तो आप बहुत खाने में यमी लगती है। इसके लिए मुझे, मैंने लिया है आधा कटोरी मटर और इसको मैं पीस लूँगी मिक्सी जार में और इसमें मैं डालूँगी चार हरी मिर्च। चार हरी मिर्च है, इन्हें तोड़ के मैं डाल दूँगी इसमें। और देखो, मैंने इन्हें पीस लिया है। और एक ये प्याज है, मैंने इसे कट कर लिया है। और थोड़ा सा धनिया है, इसे भी कट कर लिया। फ्राई पैन में तेल रखा है दो चम्मच। इसमें डाल देंगे हम प्याज, बारीक जो कट करके रखा है मैंने एक। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, आधा चम्मच मैंने जीरा डाल दिया इसमें। इसे दो मिनट के लिए हम भूनेंगे, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। दो मिनट बाद हम इसमें जो मटर है जो हमने पीस रखी है वो डाल देंगे और पाँच सेकंड तक हम इसे ऐसे भूनेंगे इसे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक आधा चम्मच, आधा चम्मच चाट मसाला और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे हींग। हींग मैंने डाल दी है और इसमें हम डाल देंगे और एक आलू डाला है मैंने इसमें। एक आलू डालना है आधा कटोरी में, इससे ज़्यादा आलू नहीं करना है। और इसमें हम डाल देंगे छोले मसाला, आधा चम्मच में इसमें छोले मसाला डाल दूँगी और देगी मिर्च डाल दी है इसमें, इससे अच्छा कलर भी आ जाएगा और चटपटी भी हमारी कचौड़ी बनेगी। और इसमें जो हरा धनिया है मैंने गैस की फ्लेम को कर दिया है बंद और इसमें डाल दिया हरा धनिया। इसे ठंडा होने देते हैं जब तक हम इसका डो लगाएँगे। डेढ़ कटोरी मैदा लिया है मैंने इसमें और थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे इसमें।
थोड़ा सा इसमें डाल देंगे नमक, इसमें डालेंगे ऑर्गेनो। इससे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है हमारी कचौड़ी। और इसमें मैंने आधा कटोरी से भी कम मैंने घी लिया है, देसी घी। जाएगा इसमें। मैं पाँच चम्मच इसमें डाल दूँगी ऑयल के। हमें इसमें मोयम, ये देखें इतना सा बचा है। हमें ये अच्छे से मिलाना है, देखें बिल्कुल एक मुट्ठी ऐसी बन जाएगी ये। बस ये परफेक्ट है हमारे लिए कचौड़ी के लिए। तो अब डो बनाएँगे, अच्छा सा डो बना देंगे इसका। और इसे डो लगने के बाद इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। पाँच मिनट के लिए हम रख देंगे इसे। और देखिए पाँच मिनट बाद हमारा तैयार हो गया डो कचौड़ी बनाने के लिए। अब इसकी हम बॉल्स बना लेते हैं छोटी छोटी सी। सब मैंने एक ही साइज़ की बॉल्स बना दी है। ऐसी सब बना लूँगी मैं। अब बनाऊँगी कचौड़ी। ये देखिए बॉल ये लिया मैंने, इसे बेल लूँगी पूड़ी की तरह। अब जो स्टफिंग है, जो मटर की जो हमने बनाई है, वो भरेंगे इसमें। देखिए मैंने भर दिया इसे और फिंगर की सहायता से इसे बंद कर देंगे। और उंगली और अंगूठे की सहायता से ये हम इसे, हमें बेलना नहीं है इसे, ये देखें ऐसे करके हम सब कचौड़ियों को बनाएँगे। जहाँ से खुलेगी वहाँ से अंगूठे और उंगली की सहायता से इसे लॉक कर देंगे हम। ये देखिए बिल्कुल ऐसे बनाना है हमें। ये देखिए ये खुल रहा है, अभी मैं इसे लॉक कर दूँगी। ऐसी हमें कचौड़ियाँ सब बनानी है। ये देखिए बहुत अच्छी कचौड़ी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए मैंने जो खुला था उसे लॉक कर दिया इसे।
ये बहुत अच्छी कचौड़ी बन के तैयार होती है। ये समोसे भी से भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा टेस्टी कचौड़ी बनती है। ये देखिए मैंने कर दिया अच्छे से लॉक, ये बन गई हमारी कचौड़ी। ऐसी मैंने सब कचौड़ियाँ बना के रख ली हैं। इनको ऐसे ही करना है सबको। और ये तेल हो गया हमारा गरम। अब हम कर लेते हैं इनमें फ्राई। और जो हम फ्राई करेंगे वो ना लो में करेंगे ना हाई में, मीडियम होनी चाहिए गैस की फ्लेम। एक एक करके मैं सब डाल दूँगी इसमें। गैस की जो फ्लेम है वो मीडियम है। अगर हाई करेंगे तो बाहर से क्रिस्पी हो जाएगा, अंदर से कुक नहीं होगी। अगर लो कर देंगे तो ये जो है तेल पी लेगी, तो इसलिए हमें मीडियम में ही फ्राई करना है। ये देखिए हमारी अभी फ्राई हो जाएँगी ये और बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है कचौड़ी। इन्हें हम पलट देंगे। ये देखिए हमारी बन गई कचौड़ियाँ। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। और बहुत ज़्यादा देखो सॉफ्ट है, बहुत अच्छी सी कचौड़ी बन गई हमारी, क्रिस्पी कचौड़ी बनी है। देखो बहुत ज़्यादा गर्म है कचौड़ी, ये देखिए। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है।